सो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मेरा नाम है रिपु दमन सिंह, मैंने बीटेक कर रखा है IIT Guwahati से। वीडियो को शुरू करने से पहले ऑब्वियसली आज के टारगेट आप लिख दीजिए अगर आपने आज के लिए बनाए, नहीं तो अगर आप नहीं पढ़ाई कर रहे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एटलीस्ट ये लिख देना कि आपका ड्रीम कॉलेज कौन सा आईआईटी है, ठीक है। एनआईटी भी हो सकता है वैसे, बट मैं तो यही करूँगा, थोड़ा एम हायर ही रखो, आईआईटी को ड्रीम बनाओ, ठीक है। तो जैसे कि आपको पता है अब ज़्यादा समय तो बचा नहीं है, तो इस वीडियो में कोई टिप्स वगैरह आपको मैं ज्ञान नहीं पेलने वाला, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको क्या मिलेगा मैं पहले बता देता हूँ, ठीक है। मैं अपना जो JEE Advanced का एक्सपीरियंस था ना 2018 में जो मैंने दिया था, जिसमें सिलेक्शन हुआ था, उसके बारे में बताने वाला हूँ पूरा डिटेल में। 1.5x या 2x जितनी स्पीड पे देखना है देख लो, 1x पे देखना है, 0.5x पे जितना भी देखना है देख लेना, ठीक है। और ये स्पेशल डे होता है, ठीक है, अपन कभी भूलेंगे नहीं लाइफ में, इतना तो मैं श्योर हूँ। जो JEE Advanced का दिन होगा ना वो आपको हमेशा याद रहेगा, ठीक है। और जैसा कि सबको फील होता है Panic, Self Doubt, सब, सब जितनी भी फीलिंग्स आती है ना, आपको पता चल जाएगा कि भैया जो आपके साथ हो रहा है ना वो कुछ नया नहीं है, इवन सबके साथ होता है जिसका सिलेक्शन होने वाला हो या ना हो। तो इतना तो मैं श्योर हूँ ये वीडियो आप देख के बेटर तो फील करेंगे, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा बकवास अपन नहीं करते, जल्दी से सीट बेल्ट बांधते हैं अपने और कॉन्फिडेंस बढ़ाने वाली इस वीडियो को शुरू करते हैं, ठीक है। वीडियो को शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता दूं, ठीक है। देखो भाई, गाइडेंस तो सब दे रहे हैं मार्केट में, ठीक है, बट मैं आपको ये बोलूँगा कि देखो ओवर गाइडेंस भी आपके लिए इस समय जानलेवा हो सकती है, ठीक है। एक चीज़ आपको दिमाग में बैठा लेनी है कि किसी की भी गाइडेंस परफेक्ट नहीं है। हो सकता है ए I R one कुछ और ज्ञान दे रहा हो जो मैं दे रहा हूँ, ठीक है। हो सकता है ए I R दो सौ कुछ और ज्ञान दे रहा हो जो मैं दे रहा हूँ, हो सकता है मैं कुछ और ज्ञान दे रहा हूँ, ठीक है। एक्स वाई जेड बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारा ज्ञान दे रहे हैं, ठीक है, मार्केट में। पर आपको ये याद रखना है कि ज़्यादा ज्ञान लेना भी जानलेवा है। क्यों? क्योंकि भाई आपने वो सेइंग सुनी होगी ना, ये जो अपन पढ़ते हैं ना इंग्लिश में, too many cook spoil the broth, ठीक है। तो वही है, आपको पता है क्या फॉलो करना है, जो आपके साथ रेजोनेट करे, ठीक है। हो सकता है मैं कुछ चीज़ें बोलता हूँ जो आपको सही में नहीं पसंद आती हो, या फिर जैसे कुछ लोग बोलते हैं कि अपने नोट्स फाड़ दो, ठीक है। तो भाई अब तूने ये बात सुनी, ठीक है, तू तुरंत अपने नोट्स फाड़ दे रहा है, ठीक है, तो भाई तू बेवकूफ़ है। पूछो क्यों? हो सकता है भाई तेरे लिए नोट्स बनाना काम की चीज़ हो, ठीक है, तो भाई तुझे नोट्स बनाने हैं कि नहीं, ये एक चीज़ फॉलो करनी है कि नहीं, ये भाई खुद पे अप्लाई करके देख, क्या इससे बेटर हो रहा है कि इससे बेकार हो रहा है, उसको फॉलो कर। ये नहीं कि किसी ने बोल दिया लो अंधा मैं ये कर दूंगा। अरे भाई वो जो भी चीज़ बोली गई है हो सकता है किसी और के लिए एप्लीकेबल हुई हो, ठीक है, पर तेरी कंडीशन, तेरी सरकम-, सरकमस्टेंसेस अलग है ना, उस बंदे जैसी नहीं है। तो तेरे को अपने हिसाब से देखना है कि क्या करना है, ठीक है। तो अब मैंने ये ज्ञान दे दिया, अब ज़रा वीडियो पे आ जाते हैं, ठीक है, वरना आप कहोगे यार तू तो फिलोसफिकल बातें करने लग गया, ठीक है। चलिए वीडियो पे आते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले ज़रा बेसिक सा मैं आपको गाइडलाइन दे देता हूँ कि ये जो one two three four points wise मैंने बनाई, जिससे थोड़ा बेटर समझ में आता है। चलो शुरू करते हैं। हाँ, तो पहले तो देखो सेंटर वाली बात, ऑब्वियसली भाई एडमिट कार्ड आता है तो आदमी यही देखता है अरे भाई सेंटर किधर है। तो मैंने देखा तो मेरा 20 से 30 किलोमीटर दूर पड़ गया था घर से। तो पता है यहीं प्रेशर सब क्रिएट हो जाता है। देखो इसका मतलब है सुबह जल्दी उठना पड़ेगा, ठीक है, मतलब जा रात को जल्दी सोना पड़ेगा, ठीक है, और 20 से 30 किलोमीटर फिर लगता है अरे यार गाड़ी में जाना है, अजीब लगने लगता है, ठीक है। इवन दो मैंने फर्स्ट डे पे ही फॉर्म भरा था तब भी भाई किस्मत ही ख़राब थी, मैं तो यही बोलूँगा, क्योंकि मेरे दोस्त ऐसे थे जिन्होंने 5 दिन बाद फॉर्म भरा है, उनको 1 किलोमीटर के रेडियस में मिल गया, उनके मेरे को पता नहीं कहाँ पटक दिया, ठीक है। और मेरे घर के बगल में ही मिला है उन लोगों को, ऐसा भी ना वो मेरे से दूर रहते, पता नहीं क्या से, कौन सा एल्गोरिदम लगाया था जेई एडवांस वालों ने आईआईटी कानपुर, भाई क्या क्या एल्गोरिदम था मुझे जानना है, ठीक है। तो कुछ भी रैंडमनेस में भरा हुआ था, ठीक है। तो सेंटर तो कचरा था, ये तो यहीं से पता चल गया था कि भाई अब कुछ कर नहीं सकते, जो भगवान ने कहा है कि बेटा तुम्हें इधर ही जाना पड़ेगा तो जाना पड़ेगा, ठीक, कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। अब बात ये हुई थी एक दिन पहले नींद नहीं आ रही थी, 19 मई को रात में नींद नहीं, नींद ही उड़ गई भाई, पता नहीं क्या नींद ही नहीं आ रही थी, पता है क्यों? देखो एक तो लास्ट अटैम्प्ट था क्योंकि मैंने ड्रॉप भी ले लिया था, ठीक है। थोड़ा मैंने मेंस में हक दिया था, जैसे ओ एम आर फिलिंग में थोड़ा गड़बड़ कर दिया था, तो ओ एम आर वगैरह नहीं फिल करता तो मैं मेरे पे ऐसा कॉन्फिडेंस रहता ना कि टॉप एन आई टी में बढ़िया सी ब्रांच तो मिल ही जाएगी। तो अभी ऐसा था कि थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा अगर आई I T में नहीं होता, तो ये सब थॉट्स माइंड में घुस जाते हैं, ठीक है। और भाई जैसे कि आपको पता है सबका आई I T dream होता ही है, ठीक है। 2 से 3 साल, मतलब तीन, मैंने तो 3 साल अपने लाइफ के इसी का मतलब इसी के बारे में इमेजिन करा था, तो भाई ऑब्वियस है थोड़ा सा इमोशनल आदमी हो ही जाता है, और इन द एंड थोड़ा Self Doubt आ ही गया था, ठीक है। तो अब ये होने लगता है, इसके चक्कर में नींद उड़ गई मेरी रात में, नींद नहीं आ रही। मैं बहुत ट्राई कर रहा कि भाई सो जा सो जा भाई सो जा, सुबह उठना है, पेपर करना है, बट नहीं भाई 2 या 3 बजे के अराउंड नींद आई होगी मुझे, और मुझे एग्जैक्टली याद भी नहीं क्योंकि मैं घड़ी थोड़ी देख रहा था उस वक्त, ठीक है। चलिए तो अब सुबह हो जाती है, ऑब्वियसली अलार्म बजी है तो सुबह उठना पड़ेगा। 6 बजे ही अलार्म बज गई थी, हम उठ गए, ठीक है। पापा ने भी कहा बेटा उठ जाओ, समय आ चुका है, ठीक है। और जैसे ही मैं उठा सर फट रहा था दर्द के मारे, क्योंकि भाई जब तुम 2-3 घंटे सोओगे तो यही होगा ना आदमी का, है मज़ा तो आएगा नहीं। तो भाई नींद ही नींद आ रही थी, सर दर्द हो रहा था भयंकर वाला, अजीब सा और लग रहा था, पता नहीं क्यों, मतलब लगता है भाई सुबह सुबह वाले दिन कुछ भाई लगता है अरे भाई आज कुछ तो है, ठीक है। एकदम डर सा लगने लगता कि भैया ये फाइनल डे आ चुका है, क्या होगा मतलब, ठीक है। तो बस मैं जल्दी से फ्रेशन अप हुआ, ठीक है। मैंने अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह एडमिट कार्ड वगैरह देखे, और फिर अपन ने ब्रेकफास्ट मतलब ऑब्वियसली यार ब्रेकफास्ट तो करूँगा ना, और मैंने जैसे बताया था कॉफ़ी अपन तो पीते ही हैं, तो कॉफ़ी वगैरह पी। कॉफ़ी पीने से थोड़ा हेडेक में बेटर लगने लगा था, ठीक है।
और अपन फिर घर से निकल जाते हैं सात बजे के अराउंड, ठीक है, क्योंकि भैया नौ बजे पेपर है तो एटलीस्ट एक घंटे पहले मार्जिन पे पहुंचोगे तो बेटर रहेगा, ठीक है। और जल्दी भी निकलना था, ऐसा भी डर लग रहा था कि तीस किलोमीटर दूर है, कहीं ट्रैफिक वगैरह हुआ, ठीक है, तो थोड़ा डाउट रहता है ना। तो हम वैसे टाइम पे पहुंच गए थे, आठ बजे के अराउंड शायद पहुंच गए थे। ये टाइम वेरी कर सकता है, देखो मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है कितने बजे पहुंचा था, ठीक है, तो ये मत कहना कि भैया ये तो पॉसिबल ही नहीं है, तीस किलोमीटर आप एक घंटे में कैसे पहुंच गए, ये ये एक्स वाई जेड। अब हो सकता है ऊपर नीचे हो, मुझे एग्जैक्ट थोड़ी याद है यार टाइम वाइम, ठीक है, अप्रॉक्स बता रहा हूँ, तो इतना समझ लेना, ठीक है। जैसे जैसे पास आ रहे थे सेंटर के, थोड़ा Panic बढ़ता यार, तो अजीब ही लग रहा था भाई कि क्या होगा मतलब, ठीक है। और भाई भीड़ देख लो ना जेई एडवांस के बाद, मतलब सेंटर पे इतने बच्चे देख लो, अरे भाई इतने लोग हैं इसमें, मेरा कैसे होगा, ठीक है। तो भाई Self Doubt आने लग जाता है, ठीक है, टेंशन बढ़ जाती है एकदम, ठीक है। तो वही हो रहा था बिल्कुल, मतलब क्या बोलूँ, मतलब लगता है भाई जब तुम्हें पता है कि तुम्हारे यहाँ सेंटर में इतने बच्चे दे रहे हैं, तुम्हारा सिलेक्शन होगा कि नहीं, जब वन परसेंट सिलेक्शन रेट है, तो Self Doubt तो यार होने लगता है ना, ठीक है। तो वही हो रहा था अभी। अब बात आती है सेंटर के ऊपर, सेंटर कैसा था, ठीक है। तो ये शायद कोई कॉलेज टाइप सा ही लग रहा था मेरे को, ठीक है। और बहुत ही अजीब जगह, मतलब हाईवे के बगल में ही था एकदम, जैसे ये सेंटर था मेरा, ठीक है। मतलब यहाँ रोड है, यहाँ खेत हैं जो सूखे पड़े थे, ऐसे इधर इधर खेत, और ये एक बिल्डिंग पता नहीं कहाँ बीच में आके पड़ी हुई थी। मैंने कहा ये कैसा सेंटर है भाई, कहाँ अगल बगल कुछ है ही नहीं, ठीक है। तो मेरे को एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेशन ये थे, मैं ज़रा आपको बता दूँ, आदमी के एक्सपेक्टेशन रहते हैं ना कि अंदर एटलीस्ट एसी हो, ठीक है, क्योंकि ए, मैं जो बिट्स का दिया था ना, बिट्स में बढ़िया एसी था, मस्त एकदम मज़ा आ गया था, ठीक है। बट बिट्स का अगर मैं आपको बताऊं तो मेरा अगले दिन था, बट मेरे को ये नहीं पता था क्योंकि पिछले साल भी मैंने बिट्स दिया था तो उसका सेंटर हमेशा अच्छा ही गया था, ठीक है। और पिछले साल जो मेरा सेंटर था वो ऑफलाइन था जेई का, तो वो रेलेवेंट था नहीं, स्कूल में था, तो वो भी सही था सेंटर, ठीक है। और मेरे को लगा चलो ऑनलाइन है, एटलीस्ट कूलर तो होगा, कुछ तो होगा, क्योंकि ऑनलाइन एग्जाम है ये तो, मतलब गर्मी है इतनी यहाँ, तो कुछ तो फैसिलिटी प्रोवाइड करी होगी जेई ने, ठीक है। तो जैसा कि आपको अभी रियलिटी वैसे आइडिया लग गया होगा, बट वो मैं अभी आपको बाद में रिवील करता हूँ वीडियो के आगे में, ठीक है। तो अभी आपको पता चलेगा अंदर क्या रियलिटी निकलती है, ठीक है। तो चलो समय आ चुका था अंदर जाने का, ठीक है। तो मैंने थोड़ा ठंडा पानी पिया क्योंकि भैया गर्मी तो इसी समय से हो चुकी थी। एडमिट कार्ड वगैरह डॉक्यूमेंट्स चेक करें कि है कि नहीं। पापा ने बोला बेटा बेस्ट ऑफ लक, तो हम निकल पड़ते हैं। तो पता है जब मैं सेंटर में अंदर जाया तो बहुत अजीब सा लग रहा था, मतलब डर टाइप का, पता नहीं क्या, ऐसा लग रहा था गिर जाऊंगा भाई ग्राउंड पे, कुछ प्रेशर इतना सा फील हो रहा था ना माइंड में कि भाई नहीं देना पेपर, मन कर रहा था भाग जाऊं इस पेपर से, ऐसा लग रहा है। डर, इतना डर था कि मन कर रहा था कि पेपर देना ही नहीं है मेरे को, मैं भाग जाऊं, ठीक है, ऐसा फील हो रहा था, ठीक है। अब किसी तरह मैं अंदर पहुंच जाता हूँ सीट पे, ठीक है।
और कुछ मुझे बेटर भी लगा, पता क्यों? क्योंकि मेरे कुछ स्कूल टाइम के फ्रेंड दिख गए थे भाई, मज़ेदार बात, सेम सेंटर, मैंने एक्सपेक्ट नहीं करा था, अच्छा भाई तू भी इधर है, ठीक है। तो एक दो फैमिलियर फेस मिल गए थे और देखा था कुछ बच्चे जो मेरी कोचिंग के थे वो भी दिख रहे थे, वैसे बहुत सारे तो नहीं थे बट एक दो मेरे को कोचिंग वाले भी दिखे, तो मैं कहा चलो यार थोड़ा फैमिलियर फेस दिख रहा है तो थोड़ा बेटर ही लग रहा था, ठीक है। फिर एक शॉकिंग रियलाइजेशन हुआ मेरे को, ठीक है, ये वही रियलाइजेशन है जो मैं अभी रिवील करने वाला था, वही है, ठीक है। तो भाई कोई एसी नहीं था सेंटर पे, ठीक है, चलो ठीक है एसी नहीं, कूलर होगा, कूलर भी नहीं था, ठीक है, चलो पंखा सही होगा, पंखा भी ठीक नहीं था भाई, पता नहीं मरा मरा चल रहा था और 36 किलोमीटर दूर तो पंखा लगा रखे थे, पता नहीं कहाँ हवा दे रहा था वो, ठीक है भाई। खिड़की खुली थी, बाहर से गर्म हवा उल्टा आ रहा था अंदर, भाई इतना गंदा था। मतलब अभी मान लो सुबह के अराउंड 40 डिग्री हो, ऑलमोस्ट 40 डिग्री, 38 टू 40 डिग्री के अराउंड टेम्परेचर हो रहा होगा आराम से मैं कह सकता हूँ। भयानक गर्मी थी भाई, भयानक, सही सुन रहे हो आप, ठीक है। और भाई जब इतनी गर्मी होती है तो आदमी डीप फ्राई हो जाता है सेंटर में, तो वैसे ही था, ठीक है। तो चलो पेपर शुरू होता है, ठीक है। तो देखो भाई पेपर शुरू हुआ तो हमें उससे पहले एक स्क्रिबल पैड मिला, ठीक है। तो मैंने स्क्रिबल पैड देखा तो मेरे हिसाब से मुझे तो वो छोटा लगा भाई, मैंने कहा यार ये क्या दे दिया इन्होंने, इस-, इसमें कंप्लीट भी हो जाए, मुझे डाउट हो रहा था भाई ये कि पेपर ना भर जाए, और एक्स्ट्रा भी नहीं मिलने वाला था, ठीक है। और हर एक पेपर के लिए अलग अलग स्क्रिबल पैड था, और आप पेपर वन के बाद ये वाला घर ले जा सकते थे, बट इसको वापस से नहीं लेके आना था, पेपर टू में आपको दूसरा मिलेगा ऑब्वियसली, वरना तो आदमी साला फॉर्मूले लिख के इधर ले आएगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें अवॉइड करने के लिए इन्होंने ऐसा करा था, ठीक है। ठीक है, मुझे तो भैया एकदम कचरा सा लगा, ठीक है, मतलब स्क्रिबल पैड छोटा सा है भाई, कैसे होगा भाई, और मैंने प्रैक्टिस भी नहीं करी थी, ठीक है। एक तो पता है प्रैक्टिस कर भी नहीं सकता था मैं, पूछो क्यों, फर्स्ट टाइम ऑनलाइन हो रहा था पेपर, मुझे क्या पता भाई कि कितना बड़ा स्क्रिबल पैड मिलेगा। JEE 2018 was the first JEE जो कि ऑनलाइन हुआ था, तो ये हमारे लिए फर्स्ट एक्सपीरियंस था, ठीक है। तो कुछ पता ही नहीं चल रहा था कि भैया कि कैसा बड़ा मिलेगा छोटा मिलेगा स्क्रिबल पैड, ठीक है। तो वो फर्स्ट टाइम था तो कोई प्रैक्टिस नहीं थी, मैं तो ए फोर शीट पे प्रैक्टिस करी थी, तो मुझे लगा इतना बड़ा तो शायद देंगे, बट स्क्रिबल पैड तो डिसअपॉइंटमेंट निकला, ठीक है। अब दूसरा शॉक, शॉक 2.2 क्या आता है, ठीक है, हमें इंस्ट्रक्शन बुकलेट मिल गई, ठीक है। तो इंस्ट्रक्शन बुकलेट तो ऑब्वियसली बहुत अच्छे से पढ़ना होता है ना कि ये क्या पैटर्न क्या है, ठीक है। भाई पैटर्न कुछ नया ही निकला, पता है, फर्स्ट टाइम न्यूमेरिकल टाइप्स के क्वेश्चन इंट्रोड्यूस करे गए थे हमारे ईयर में ही, सही सुना आपने। जो आप अभी JEE 2024 में दोगे ना, उसमें तो मेरे हिसाब से डाउट ही है, अब क्या ही नया इंट्रोड्यूस करेंगे, ठीक है, मुश्किल ही है। बट हमारे समय उन्होंने कर दिया था न्यूमेरिकल टाइप इंट्रोड्यूस। उससे पहले आते थे इंटीजर टाइप, जिसमें आपको वैल्यू लिखनी होती थी इंटीजर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, नहीं 9 हो 10, या कुछ भी आ जाता है, इंटर वैल्यू रहती थी 0 से 99 के बीच, या जो भी रेंज देते थे वो भरनी होती थी, ठीक है। बट अब आ गया था न्यूमेरिकल टाइप। अब भाई मैं तो पता है पेपर इंस्ट्रक्शन पढ़ के ही पहले कंफ्यूज हो गया। मैं ये सोचा था 2.133 किसी का आंसर आया तो क्या 2.13 लिखें कि 333 पूरा लिखना है, थ्री पॉइंट सेवन फाइव आ गया तो इसे राउंड मतलब राउंड ऑफ कर दिया तो फिर क्या होगा। अगर पॉइंट में ज़रा सी वैल्यू ऊपर नीचे है, जैसे मैंने पाई का अप्रोक्सीमेशन कुछ और लिया, किसी और ने कुछ और वैल्यू ले ली ट्वेंटी टू बाई सेवन, कुछ किसी का भी अलग आंसर आ सकता है भाई। तो मैं यही सोच रहा था भाई ये चेक कैसे करेंगे, तो ये तो एक मेरे को बहुत अजीब सा डाउट आ गया था, ठीक है। ऑनलाइन हो रहा है पेपर फर्स्ट टाइम, नया पैटर्न है, गर्मी अंधा हो रही है, मतलब डर अलग से लग रहा है, तो ये सब भाई प्रेशर ऐड कर रहे थे और कुछ नहीं करा था। तो भाई मैं तो एकदम शौक था, मैं कहा भाई ये जेई तो मतलब तोड़ने पे उतर आया है, ये मतलब कुछ मचा देगा, 2016 जैसा कांड ना कर दे पेपर, अगर वैसा और दे दिया तो आदमी ख़त्म है, ठीक है। तो ये लग रहा था, ठीक है। अब पेपर स्टार्ट होता है, अब मैं पूरा आपको बताता हूँ पेपर स्टार्ट होता है। ऑब्वियसली अपन केमिस्ट्री उठाते हैं, सबसे पहले अपन गए केमिस्ट्री पे, और इनऑर्गेनिक ही भरी हुई थी यार। मेरे को इनऑर्गेनिक मतलब मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं थी, ऑनेस्टली मैं बता रहा हूँ, अभी भी नहीं पसंद इनऑर्गेनिक मुझे, क्योंकि इसलिए नहीं पसंद क्योंकि उसमें लॉजिक कम रट्टा ज़्यादा होता है, ठीक है, और मुझे इस सबसे नफरत है, ठीक है। अब इनऑर्गेनिक ही भरी थी, अब मैं क्या करूँ, करना तो था ही। पैरा वगैरह तो मैंने ऐसे अटैम्प्ट कैसे करा था, पैराग्राफ, फिर मोर देन वन करेक्ट, उसके बाद न्यूमेरिकल, ठीक है। तो पैरा तो ठीक था, ऑर्गेनिक का था शायद, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं, और फिर मल्टीपल में भी कर दिए होंगे कुछ तो। लास्ट में जब न्यूमेरिकल में आया तो भैया ये तो बिल्कुल ही कंफ्यूजिंग थे, मतलब समझ ही नहीं आ रहा था आंसर सही आ रहा है कि नहीं, कोई कॉन्फिडेंस नहीं भाई। अब तुम्हारी two point one three four five six जो भी वैल्यू आ रही है भाई, तुम्हें क्या पता सही है कि नहीं, क्या पता ऊपर कैलकुलेशन एरर हो गई हो, कुछ पता नहीं चल रहा था, कुछ बिल्कुल आइडिया नहीं था। और एक तो स्क्रिबल पैड दिक्कत दे रहा था, जैसे कि एक पेज भर गया मेरा, अब आधा क्वेश्चन इधर हुआ है, ठीक है, आधा क्वेश्चन इधर हुआ है, ठीक है, अब पेज पलटो, फिर आधा क्वेश्चन इधर, पीछे पलटो, आगे पलटो, यही चल रहा था मेरा। उसमें भाई मेरे को ऐसा लग रहा था कहीं गलती ना हो जाए भाई, ठीक है, तो ये प्रेशर क्रिएट कर रहे थे और कुछ नहीं, ठीक है। तो करेंट मतलब करेक्ट आंसर आ रहा है कि नहीं, कुछ आइडिया नहीं लगा बिल्कुल, मतलब ऐसा लग रहा था बिल्कुल रैंडम गेम है भाई, डाल दो जो आ रहा है, ठीक है। ऊपर से गर्मी अलग, ठीक है, तो फोकस करने में भी दिक्कत हो रही थी। ये सब मेरे को फेस हुआ पेपर देते वक्त, ठीक है। केमिस्ट्री है मेरे को इसलिए एक्स्ट्रा टाइम लग गया, वैसे मैं 50 मिनट्स के अंदर निपटा देता था जितने ही मैंने मॉक्स दिए हैं और बेटर ही करता था, मुझे 55 मिनट्स लग गए, ठीक है। और ब्लैंक पता नहीं क्यों मैं ब्लैंक सा हो जा रहा था, शायद ये आपके साथ भी होता होगा कभी। आपने सोच, आपको ऐसा लगता है कि जैसे मतलब एग्जाम से पहले लगता है कि भाई कुछ आता ही नहीं है, ऐसा लग रहा हो, फील होता है कि भाई कुछ नहीं पढ़ा भाई, कुछ बिल्कुल एकदम ब्लैंक, मतलब फॉर्मूले तक याद नहीं आ रहे, एकदम खाली दिमाग लगता है, ऐसा लगता है अंदर कुछ है ही नहीं दिमाग में, ठीक है, बिल्कुल खाली है एकदम, ठीक है। तो बिल्कुल ऐसा फील हो रहा था पेपर के दौरान भाई, मतलब क्वेश्चन देख के इजी क्वेश्चन है, ब्लैंक सा फील हो रहा है, मतलब समझ ही नहीं आ रहा अरे भाई ये क्या पूछ लिया। फिर थोड़ा दिमाग फोकस कर रहा हूँ तो अच्छा हाँ यार ये पढ़ा तो था यार, क्या कर रहा हूँ मैं, तो ये सब हो रहा था, ठीक है। बहुत अजीब लग रहा था पेपर, एक तो सब मतलब हीट गर्मी सब मिला के सब पैटर्न नया, ये सब अजीब ही फेस करवाई थी। और मेरे को स्क्रीन बिल्कुल पसंद नहीं थी देखना, ठीक है, स्क्रीन पे अलग ही सरदर्द होता है जब एग्जाम दो, तो मुझे ऑनलाइन बिल्कुल ही नहीं पसंद, ऑफलाइन मेरा फेवरेट था। अब एकदम से ऑनलाइन पैटर्न था तो अब क्या कर सकते हो, और प्रैक्टिस भी कम करी थी ऑनलाइन की मैंने, ऑनेस्टली बताऊँ तो, ठीक है।
हाँ, अब मैं फिजिक्स पे मूव करता हूँ, केमिस्ट्री तो अपन ने कर दिया, ठीक है। फिजिक्स तो फिजिक्स में सवाल हो रहे थे, पता नहीं कैसे मुझे ऐसा लगा आईआईटी कानपुर ने पेपर बनाया, मतलब मेरे पहले मेरे मेरे को यही लगता था कि आईआईटी जो कंडक्ट करा रहा है वही पेपर बनाता है, ये तो बिल्कुल मिथ होता है, कॉलेज में आके पता चला, ठीक है। तो मुझे लगा भाई आईआईटी कानपुर बना रहा है, बहुत टफ देगा फिजिक्स, क्योंकि एस सी वर्मा सर भी वहीं के हैं, तो भैया कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो भाई मेरे को तो लगा था टफ आएगी फिजिक्स, पता चला भाई ईजियर साइड, मुझे ये तो ईजी सी लगी, ठीक है, हो सकता है ठीक हो बट मेरे हिसाब से तो ईजी थी, ठीक है। इवन रोटेशन के सवाल ही मेरे से बन गए थे, ठीक है। तो it was a miracle for me, क्योंकि मेरे से मेरे को रोटेशन बिल्कुल ज़्यादा मतलब पकड़ थी मेरी, बट डर लगता था कि भैया इसके सवाल होंगे कि नहीं, ठीक है। तो भाई मेरे को एग्जैक्ट मैंने उस पर मुझे याद है कि मैंने एग्जैक्ट एक घंटा इन्वेस्ट करा है फिजिक्स में, ठीक है। तो अभी one hour fifty five minutes हो चुके हैं आई गेस मेरे को पेपर दिए, क्योंकि उसमें क्लॉक चलती रहती है तो साफ आपको दिखता रहता है कि क्या है, और ठीक ठाक अटैम्प्ट हो गए थे। अब आप मैं आता हूँ मैथ्स में, भाई मैथ्स में मेरे को बहुत डर लग रहा था कि भाई क्या होगा मैथ्स में, ठीक है। और सिग्मा वाले क्वेश्चन और दिख रहे थे जो मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। मैं कहा अरे यार ये सिग्मा ही भर दिया है, क्यों भरा है, ठीक है। मैंने वही शफलिंग वाली टेक्निक में यूज़ करता हूँ अपनी, जो कि मैंने ऑलरेडी आपको छत्तीस वीडियो में बता दिया है, देख लेना। वही वाली टेक्निक यूज़ करके मैंने सारे ईजी वाले ढूंढ लिए और मैं उन्हीं को सॉल्व कर रहा था मार्क कर करके कि मेरे को यही करने और करने ही नहीं। बट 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 क्या हुआ कि मैं शायद से तीस पैंतीस मिनट में बर्नआउट हो गया था कंप्लीटली। सही सुना आपने, मतलब ऐसा नहीं था कि मैं एकदम से हो गया, हो तो पहले ही रहा था बट इन द एंड हो ही गया। मतलब ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि देखो भाई गर्मी ने अपना अफेक्ट दिखा दिया था, रात को नींद ना आने की वजह से सरदर्द वापस आ चुका था, कॉफ़ी का अफेक्ट भी कम हो गया था। तो इन द एंड अपन के बारह बज चुके थे एकदम से, जो घंटा बज जाता है ना, तो बिल्कुल भाई हालत टाइट हो गई, ठीक है। और पच्चीस मिनट मुझे अभी तक याद है कि पच्चीस मिनट बचे थे, ठीक है। क्वेश्चन सॉल्व करना मेरे को बंद करना पड़ गया था भाई, पूछो क्यों, क्योंकि मेरा विजन ही ब्लर ही हो गया था, मुझे भाई स्क्रीन ही नहीं दिख रही थी, ब्लर दिख रहा था। मैं कहा भाई इधर आए कहीं गिर ना जाऊँ मैं, ठीक है। तो मैं हेड डाउन करके बैठ गया, सीधी बात, मतलब वहीं पे मैं लेट गया। मेरे अगल बगल वाले लोग देख रहे थे कि भैया इसको क्या हो गया, ठीक है। मैंने कहा भैया ये तो अभी इधर अगर मैं हेड डाउन करके नहीं लेटा तो मैं ज़मीन पे लेटा मिलूंगा कुछ देर बाद, ठीक है। तो भाई बिल्कुल भी तबीयत ठीक सी नहीं लग रही थी, एकदम हालत टाइट हो गई थी। वैसे ये मुझे स्टार्ट से ही अजीब लग रहा था, बट विद टाइम अक्यूमुलेट हो जाता है भाई। तीन आवर्स का पेपर कोई आसान चीज़ नहीं होती, इसलिए मैं बोल चीख चीख के बोलता हूँ भाई गर्मी में थोड़ी प्रैक्टिस कर लिया करो, ठीक है। तो क्यों चीख चीख के बोल रहा था, क्योंकि भाई मेरे साथ ये हुआ था ना। इवन तो पता है मैंने गर्मी में प्रैक्टिस करी थी, बट जो सेंटर था भाई वो अलग ही गर्म था भाई, क्या ही बोले। घर पे फिर भी ठंडक रहती है भाई, है ना। तो मैंने आराम से पूरे पच्चीस मिनट वेस्ट करे भाई, दिमाग ही बंद था भाई, कैसे आदमी मतलब आँख ही नहीं, मुझे दिखी नहीं थी स्क्रीन। तो भैया ख़त्म हो गया मैं, ठीक है। इसमें मैं आराम से दो तीन और ज़्यादा ही सॉल्व कर सकता था, बट मैंने गिव अप कर दिया, मेरे से हुआ नहीं। फिर मैं बाहर आता हूँ, ऑब्वियसली देखो भाई कोई भी आएगा ऐसी हालत में कि भाई डिसअपॉइंटेड तो होगा ना, क्योंकि मैथ्स में मैंने कितने पैंतीस मिनट दिए होंगे भाई, मुश्किल से पैंतीस चालीस मिनट, इससे ज़्यादा दिए ही नहीं, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट था कि मुझे लगा यार बहुत मतलब ब्लंडर सा कर दिया मैंने तो, ठीक है। और वो भी एग्ज़ाम वाले दिन ऐसी चीज़ कर रहा था। तो मैंने पापा को बताया कि बहुत बेकार सेंटर है ये, कचरा वचरा है, क्या बना दिया है आईआईटी ने, है ना, ये ये कोई फैसिलिटी होती है, अगर एग्ज़ाम करा रहे तो बेटर सेंटर तो दो, ये वो, ठीक है। तो पापा ने कहा कोई बात नहीं, होता है, तुम खाना पीना खा लो, ठीक है। तो बस यही बात हुई, ज़्यादा अपन ने डिस्कस नहीं करा इस पर। और मुझे पता नहीं टेंशन सी होने लग गई थी, पूछो क्यों भाई, मैच इतना ख़राब गया मेरा, ठीक है। सेक्शनल कट ऑफ भी तो निकालना था, ठीक है। अब मुझे लगा यार कहीं ऐसा ना हो जो लगाए हैं वो भी गलत हो गए हों, है कि नहीं, हो सकता है, क्योंकि भैया मेरा तो फोकस भी लूज़ हो रहा था, सब कुछ दिक्कत ही हो रही थी, ठीक है। तो मैं काफ़ी वरीड था और मैथ सॉल्व हो भी नहीं रही थी, ठीक है। जैसा इतना कभी मेरा टेस्टों में भी नहीं होता था कि भाई सॉल्व हो जाते थे, सॉल्व पता नहीं हो ही नहीं रहा था उस वक्त, ठीक है। तो मैंने थोड़ा बहुत खाना वाना खाया, ठीक है, वही कार्बोहाइड्रेट, कोई फैटी फूड नहीं खाया था मैंने, जूस वूस बहुत प्लेंटी में पिया, पानी वानी पिया। और कार में थे तो एसी था भाई। कुछ लोग मैंने ये देखा दूर से आए थे, गांव के लोग थे, सड़क पे बैठे थे भाई इतनी गर्मी में, जब बाहर 42 से 44 डिग्री सेल्सियस हो रहा था, ठीक है। इवन दो मेरी हालत इतनी ख़राब हो गई थी, मैं सोचा था भाई ये बाहर कैसे बैठे हैं, ठीक है। तो भाई अगर आपको गाड़ी के अंदर भी बैठने को मिल रहा है ना, तो मैं इसको एक प्रिविलेज ही मानूंगा, ठीक है। तो जिस जितना आपको मिला है ना उसकी रिस्पेक्ट ज़रूर करिएगा, ठीक है, क्योंकि आपको नहीं पता कि आपसे नीचे कितने लोग हैं, ठीक है। India is not a very rich country, ठीक है, आपको पता नहीं है। लोग रिजर्वेशन वगैरह के बारे में बहुत बोलते हैं, लेकिन भाई बहुत लोग ऐसे भी होते हैं जो डिज़र्विंग होते हैं वो रिजर्वेशन के लिए, ठीक है। चलो इस पर अलग से बात करेंगे कभी, ठीक है। हाँ तो अब देखो भाई गाड़ी में बैठा है आदमी, दो ढाई बजे फिर दूसरा पेपर होता है शायद, दो या ढाई, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं, ठीक है। तो तब तक बीच में क्या है, आप खाना वाना खा लिया, अब कितना ही खाऊंगा, दो घंटे खाते ही थोड़ी रहूँगा, ठीक है। तो कुछ नहीं, हम वहीं बैठे थे गाड़ी में, ठीक है। तो मैं तो फ़ोन चला रहा था, क्योंकि क्या करोगे भाई, अब रिवाइज़ करने का तो कोई सेंस नहीं होता, ये तो बकवास बात है। तो फॉर्मूले हमने कोई मैंने कुछ पढ़ाई नहीं करी, मैं कहा यार साइड करो कितना पढ़ोगे, ठीक है। वैसे ही दिमाग ख़राब हो गया था पेपर वन दे के, तो मैं अपना माइंड डाइवर्ट करने के लिए मूवीज़ वगैरह देख रहा था, कौन सी रिलीज़ होनी है, क्या करेंगे, गेम्स कौन से खेलेंगे, थोड़ा डाइवर्ट करके अपने आप का कॉन्फिडेंस में वापस से ला रहा था, क्योंकि मेरे को अभी भी विश्वास था कि देखो भाई पेपर टू में तो फोड़ देंगे, अभी तो पेपर वन ही तो हुआ है, ज़रूरी थोड़ी कि कचरा होगा दूसरे पेपर में, ठीक है। अब इसके आगे की स्टोरी में क्या होता है ये मैं आपको कल बताऊंगा, क्योंकि ऑलरेडी वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो चुकी है। तो होप करते हैं कि आपको पसंद आया होगा। तो देखते हैं, आपको कल पता चलेगा पेपर टू में क्या होता है मेरे साथ, और ए टू जेड आपको पता चलेगा। और मैं कोई टिप्स विप्स तो दे नहीं रहा, ये बहुत इफेक्टिव वीडियो है, अगर आपने पूरा देखा तो थैंक यू यार। और मैं बता रहा हूँ, हो सकता है आपके साथ भी कुछ ऐसा ही फीलिंग रहे पेपर वाले दिन, तो थोड़ा आपको अच्छा लगेगा, क्योंकि देखो भाई ये कोई आप स्पेशल फील नहीं करते हैं, सब करते हैं, ठीक है। तो डरिए मत, पेपर ही है, हो जाएगा।